हेलो डियर स्टूडेंट्स तो मैं आज आप लोगों को madhyamik pariksha 2023 के हिस्ट्री सब्जेक्ट के लिए जो क्वेश्चन पैटर्न और मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन रहेगा उसको बताने जा रहा हूँ। तो सबसे पहले देखिए ग्रुप ए में एम सी क्यू रहेंगे ट्वेंटी ट्वेंटी में से ट्वेंटी जो है आप लोगों को यहाँ पे देना होगा। इसके बाद ग्रुप बी में very short answer question twenty में से सिक्सटीन को देना होगा। ग्रुप बी जो है वो अलग अलग सब ग्रुप में डिवाइड किया हुआ रहेगा। जिस तरह देखिए group B point one, B point two, B point three, B point four और बी पॉइंट फाइव, यहाँ पे पाँच सब ग्रुप होगा ग्रुप बी का। तो उनमें से जो है ट्वेंटी क्वेश्चन होगा टोटल, यानी एक सब ग्रुप में चार क्वेश्चन रहेगा। जिस तरह सब ग्रुप बी पॉइंट वन में चार क्वेश्चन है वन वर्ड क्वेश्चन में, बी पॉइंट टू में चार रहेंगे, बी पॉइंट थ्री में चार, बी पॉइंट फोर में चार, बी पॉइंट फाइव में चार, तो टोटल रहेगा सब ग्रुप पाँच, तो पाँच में हो जाएगा बीस क्वेश्चन, लेकिन उनमें से आपको सोलह क्वेश्चन का ही आंसर लिखना होगा। इसलिए हर एक सब ग्रुप से एक एक क्वेश्चन आना चाहिए लगभग, ठीक है। इसके बाद देखिए ग्रुप सी में, ग्रुप सी में ऐसे क्यू यानी टू मार्क्स का जो रहेगा, यहाँ पे सोलह क्वेश्चन रहेगा, सोलह में से ग्यारह क्वेश्चन का आंसर आपको लिखना पड़ेगा, जिसमें टोटल मिलेंगे नंबर ट्वेंटी टू। इसके बाद देखिए चार नंबर में ग्रुप डी, ग्रुप डी में आठ क्वेश्चन रहेंगे, आठ में से छः क्वेश्चन का आंसर आपको लिखना पड़ेगा, जिसमें मिलेगा फोर मार्क्स, और ये सेवन से एट सेंटेंस में लिखना पड़ेगा आपको, ठीक है। यहाँ पे नोट क्या करने बोला है, group D is divided into four sub group, लेकिन ग्रुप डी जो है वो चार सब ग्रुप में डिवाइड किया हुआ रहेगा। ग्रुप डी में आठ में से छः क्वेश्चन का आंसर लिखना है, लेकिन ग्रुप डी में डी जो है वो चार सब ग्रुप में बटा हुआ है। Group D point one, D point two, D point three और डी पॉइंट फोर, हर हर सब ग्रुप में यहाँ पे दो क्वेश्चन रहेगा। तो डी पॉइंट वन में दो, डी पॉइंट टू में दो, डी पॉइंट थ्री में दो और डी पॉइंट फोर में दो, तो टोटल क्वेश्चन हो गया आठ। आठ में से आपको छः क्वेश्चन का आंसर लिखना है, ठीक है। लेकिन हर सब ग्रुप से एक ही क्वेश्चन का आंसर आना चाहिए। तो आप सबसे पहले जो है ग्रुप डी पॉइंट वन से एक क्वेश्चन को, डी पॉइंट टू से एक, डी पॉइंट थ्री से एक और डी पॉइंट फोर से एक, हर एक सब ग्रुप से एक एक क्वेश्चन हल कीजिएगा। तो टोटल चार क्वेश्चन हो गया। अब बचा आपका दो क्वेश्चन, तो दो क्वेश्चन का आंसर जो है लास्ट में आप किसी भी सब ग्रुप से दे सकते हैं, ठीक है। तो टोटल मिला के आपको यहाँ पे छः क्वेश्चन का आंसर लिखना है, ठीक है। इसके बाद लास्ट जो है वो ग्रुप ई है, तो ग्रुप ई में क्वेश्चन रहेगा थ्री, थ्री में से आपको एक का आंसर लिखना होगा, ठीक है, जिसका मार्क्स मिलेगा एट। तो ये रहा जो आप लोग समझ नहीं पा रहे थे, बहुत सारे बच्चे का प्रॉब्लम था ग्रुप और सब ग्रुप प्रॉब्लम को लेकर, ठीक है। तो ये वीडियो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। Thank you for watching, good bye, tata.